नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। भारत और Srilanka के बीच समंदर में मछली पकड़ने को लेकर अक्सर तनाव रहता है। आए दिन मछुआरों को श्रीलंकाई नौसेना गिरफ्तार कर लेती है और मछुआरों पर हमले भी होते हैं। कई बार कच्चातीवू द्वीप को Srilanka से वापस लेने की मांग उठी, लेकिन बात नहीं बनी। अब मोदी सरकार से फिर मांग हो रही है कि वह द्वीप Srilanka से वापस ले लो। मुद्दा क्या है कि कच्चातीवू द्वीप ऐतिहासिक रूप से तमिलनाडु का हिस्सा रहा है, लेकिन Indragandhi सरकार ने Srilanka को सौंप दिया था। तमिलनाडु ने इसे आज तक स्वीकार नहीं किया और लगातार केंद्र से मांग होती रही है। नेपाल हो, बांग्लादेश हो, Srilanka हो या मालदीव, भारत अपने पड़ोसी देशों को राशन पानी से लेकर हर संभव मदद करता रहा है। हाल ही में जब Srilanka में ईंधन संकट पैदा हुआ तो भारत ने अच्छे पड़ोसी की भूमिका निभाते हुए डीजल और पेट्रोल की बड़ी खेप भेजी। कहा गया कि बड़े भाई ने अपना फर्ज निभाया। वैसे Srilanka और भारत के रिश्ते सदियों पुराने हैं, लेकिन इन दिनों भारत में एक द्वीप की चर्चा फिर से होने लगी है। भारत के दक्षिणी छोर और Srilanka के बीच एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा है, लेकिन इसकी बड़ी अहमियत है। इसे कच्चातीवू द्वीप कहते हैं, जिसे Srilanka ने भारत को दे दिया था। नतीजा यह हुआ कि भारत और Srilanka के बीच मछुआरों का मुद्दा बढ़ता गया और हम अक्सर खबर सुनते हैं कि Srilanka नेवी ने भारतीय मछुआरों को गिरफ्तार कर लिया है। यह मसला आज़ादी के पहले का है और अब इस द्वीप को Srilanka से वापस लेने की मांग उठ रही है। आइए समझते हैं यह द्वीप क्यों भारत के लिए इतना महत्वपूर्ण है। Srilanka और रामेश्वरम के बीच एक कच्चातीवू द्वीप है। गूगल मैप हो तो वहां से आप इसको देख सकते हैं। चलिए मैं ही आपको दिखा देता हूं। पारंपरिक रूप से Srilanka के तमिलों और तमिलनाडु के मछुआरे इसका इस्तेमाल करते रहे। हालांकि भारत ने 1974 में एक, एक समझौता किया जिसके तहत यह द्वीप Srilanka को दे दिया और 1974 में तत्कालीन Indragandhi ने Srilanka की राष्ट्रपति श्रीमावो भंडारनायके के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए और कच्चातीवू Srilanka का हो गया। अब समझने की कोशिश करते हैं कि 1991 में तमिलनाडु विधानसभा ने प्रस्ताव पास किया कि इस द्वीप को वापस लेने की मांग की जाए और 2008 में तत्कालीन सीएम जयललिता ने केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट में खड़ा कर दिया और कच्चातीवू द्वीप को लेकर हुए समझौते को अमान्य घोषित करने की अपील की। उन्होंने कहा कि Srilanka को कच्चातीवू गिफ्ट में देना असंवैधानिक है। चलिए इसकी खासियत समझते हैं। कच्चातीवू पाक जलडमरू मध्य है, पाक स्ट्रेट कहते हैं, में समुद्र तट से दूर एक निर्जन द्वीप है। बताते हैं कि चौदहवीं शताब्दी में ज्वालामुखी विस्फोट के कारण यह द्वीप बना था और ब्रिटिश शासन के दौरान 285 एकड़ की भूमि का भारत और Srilanka संयुक्त रूप से इस्तेमाल करते थे। मतलब इस द्वीप पर जो क्षेत्रफल है वो 285 एकड़ है। अब कच्चातीवू द्वीप रामनाथपुरम के राजा के अधीन हुआ करता था और बाद में ये मद्रास प्रेसिडेंसी का हिस्सा बना।
और 1921 में भारत और Srilanka दोनों ने मछली पकड़ने के लिए इस भूमि पर अपना दावा किया। विवाद अनसुलझा रहा। आज़ादी के बाद भारत ने पहले के विवाद को सुलझाने के प्रयास किए। दोनों देशों के मछुआरे काफ़ी समय से बिना किसी विवाद के एक दूसरे के जल क्षेत्र में मछली पकड़ते रहे, लेकिन यह विवाद उस समय उठा जब दोनों देशों ने 1974 और 76 के बीच समुद्री सीमा समझौते पर हस्ताक्षर किए और इस समझौते से भारत और Srilanka के बीच अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा निर्धारित हुई। समझौते का मकसद था कि पाक स्ट्रेट में संसाधन प्रबंधन और कानून प्रवर्तन में सुविधा देना। अब भारतीय मछुआरों को केवल यह अनुमति थी कि वे आराम करने या अपने जाल को सुखाने या सालाना सेंट एंथोनी फेस्टिवल के लिए आ सकते थे और उन्हें इस द्वीप पर मछली पकड़ने की अनुमति नहीं थी। हालाँकि भारतीय मछुआरे बेहतर क्षेत्र की खोज में Srilanka के जल क्षेत्र में जाते रहे। कुछ दशक ठीक रहा, लेकिन समस्या तब गंभीर होने लगी जब भारतीय उपमहाद्वीप क्षेत्र में मछली और जलीय जीवन कम होने लगे और भारतीय मछुआरे आगे बढ़ने लगे। दरअसल अब मछली पकड़ने के लिए आधुनिक ट्रॉलियों का इस्तेमाल हो रहा था, जिससे समुद्री जीवन और पारिस्थितिक तंत्र को नुकसान हो रहा था। अब लिट्टे के समय Srilanka सरकार ने अपने मछुआरों को सैन्य ऑपरेशन के चलते जल क्षेत्र में जाने से रोका और भारतीय मछुआरों के लिए यह बढ़िया मौका लगा। 2009 में Srilanka ने पाक स्ट्रेट में समुद्री सेना की कड़ी निगरानी शुरू कर दी। उनकी मंशा थी कि तमिल विद्रोही देश में वापस न लौट सके और 2010 में युद्ध खत्म होने के बाद Srilanka मछुआरे फिर से क्षेत्र में आवाजाही करने लगे और इस भूभाग पर दावा ठोक दिया। यह जगह रामेश्वरम से उत्तर पूर्व की दिशा में करीब 10 मील की दूरी पर है और इसका इस्तेमाल भारतीय मछुआरे अपने नेट सुखाने, मछली पकड़ने और आराम करने के लिए करते थे। लेकिन बॉर्डर पर गिरफ्तारियाँ शुरू हो गईं और Srilanka प्रशासन ने कहा कि वे अपनी समुद्री सीमा का रक्षा करने के साथ ही श्रीलंकाई मछुआरों की आजीविका को भी सुरक्षित कर रहे हैं। अब पिछले दिनों संसद में कच्चातीवू Srilanka को सशर्त देने से भारतीय मछुआरों को हो रहे नुकसान का मुद्दा उठा। ए आई ए डी एम के के एक सांसद ने मांग की कि सरकार 1974 में हुए समझौते को रद्द कर यह द्वीप वापस ले और एम थम्बुदुरे ने उस समय उच्च सदन में कहा कि 1974 में द्वीपी देश Srilanka के साथ समझौता कर कच्चातीवू द्वीप उसे देने के बाद से तमिलनाडु के मछुआरों का भविष्य दांव पर लग गया। आए दिन Srilanka की सीना सेमा नौसेना अपने जल क्षेत्र में मछली पकड़ने का आरोप लगाते हुए तमिलनाडु के मछुआरों को पकड़ लेती है और उनके साथ मारपीट करती है और उनकी नौकाएँ भी जब्त कर लेती है। उन्होंने यह तक कहा कि कच्चातीवू द्वीप में मछली पकड़ना तमिलनाडु के मछुआरों का परंपरागत अधिकार है, लेकिन समझौते की वजह से उनके इस अधिकार का हनन हो रहा है। तमिलनाडु की सरकारों ने इस संबंध में कई बार केंद्र सरकार को पत्र लिखा, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ।
समझते हैं कि भारत सरकार क्या कहती है। देखिए, विदेश मंत्रालय की वेबसाइट है, उस पर उपलब्ध एक बयान है, उसके अनुसार भारत और Srilanka के बीच 1974 और 76 के बीच कुछ समझौते के तहत अब यह द्वीप Srilanka के हिस्से में पड़ता है। मामला अभी भारत के सुप्रीम कोर्ट में है और Srilanka ने भारतीयों को बिना किसी वीजा के धार्मिक प्रयोजन से द्वीप आने की छूट दे रखी है। 2014 में मामला मद्रास हाई कोर्ट में गया था। विदेश मंत्रालय ने हलफनामा दिया था कि मामला सुलझ चुका है और श्रीलंकाई जल क्षेत्र में जाने का भारतीय मछुआरों को अब कोई हक नहीं है। अब इस पर उस समय जो सीएम थी जयललिता ने नरेंद्र मोदी जी को पत्र लिखकर फैसले पर पुनर्विचार करने की बात कही। अब एक बार फिर मामला उठने से बातें होने लगी हैं कि जिस द्वीप को पूर्व में प्रधानमंत्री Indragandhi ने Srilanka को गिफ्ट किया था, क्या अपने मछुआरों के हित में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वापस लेंगे? तर्क किए जा रहे हैं कि कोई भी अंतर्राष्ट्रीय समझौता संबंधित देश के हितों पर आधारित होता है। अगर इंदिरा सरकार के समय हुए समझौते से भारतीयों को नुकसान हो रहा है तो उसे डील को तोड़ देना चाहिए। यह क्षेत्र भले ही करीब 1.15 वर्ग किलोमीटर का हो, लेकिन भारतीयों के हितों के लिहाज से काफ़ी कीमती है। फिलहाल मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है, तो देखते हैं कि उस समय सुप्रीम कोर्ट क्या डिसीजन देता है। नमस्कार, जय हिंद। उम्मीद करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलें।